एंपी के राजगर जिले में संपत्ती संबंदी अपरादों पर अंकुष लगाने के लिए पुलिस अदिक्षक श्री अबिदेश कुमार्गौस्वामी के निर्देशन एवं अतिरिक्त पुलिस अदिक्षक श्री मन कामना प्रशाद के मार्ग दर्शन में जिले के समस्त अनुविभागे अधिकारी पुलिस एवं समस्त थाना प्रभारियों को लगातार हिदाय दी जा रही है कि कहीं भी कोई संपत्ती संबंदी अपराद करने वालों को त्वरित धर पकड़ की जाए थाना खिलची पुर में फरियादी संजे सराफ, पिता ब्रच मोहन सराफ, उम्रु 54 साल निवासी, पैलिस रोड जवाहर चौक, खिलची पुर ने आकर जुवानी रिपोर्ट किया दर्मियानी रात को कोई अग्या चोर हमारे तीसरी मंजिल पर बने टावर पर चड़कर टावर पर लगे लोहे की गेट को तोड़ कर दुकान में घुस कर सोने चांदी के आभुशर चोरी कर ले गए रिपोर्ट पर अपराद क्रमांग 532, 2022 धारा 457, 380 भादवी का कायम कर विवेचना में लिया गया अठारा और उननीस अक्टूबर की दर्मियानी रात शिरी संजय सराव जोकी स्थानी व्यापारियां स्वने चांदी के उनकी दुकान में ऊपर से तीन मंजिन दुकान में उपर से दर्वाजा तोड़के अग्यात बदमाशों के द्वारा एक बड़ी चोरी की बारदाद जिसमें सोने और चांदी का काफी बड़ी मात्रा में जेवराद चोरी गए थे उसको पुलिस के द्वारा अनेक टीम बनाकर उसके काम किया गया और घटना इस्तल के मौके मौाइने से यह इसपस्ट हुआ कि बदमाश इस्थानी है तब पुलिस के द्वारा अपने इंफर के किनारे वाला इलाका है वहां पर एक हमारे कांस्टेबिल है बहादुर मीना और दो एनरेस की जवान है उनकी मदद से पकड़ा गया उसके बाद पूश्टांच के बाद तीन अन्य बदमाश और पकड़े गए और सत प्रतीशत माल 40 किलो चाली और पंदरा तुरी सोने ब चार आरोपी इनकीन धाराओं में मामना दर्स अभी इसमें 389 में मामना दर्स था दो और अन्य पिर्प्रण जहां उन्होंने घटना करने की कोशिस की है एक बैंडिंग मशीन वो ले गए थे दो अपराद इन पर और पंजिवान के इसी चोरी में या आजनी चोरी में इनक पूछताच में जो है यह इस पास चुगा है कि यह प्रोफेशनल पेशेवर चोर है इनसे और भी चोरियां बरामद होने की संभावना है अतार इनका पुलिस रिमांड दिया जा रहा है जिसके बाद पूछताच की रिखती रहिए डीवी भारती सामचार नजर हर खबर पर झाल झाल